नमस्कार मैं संकेत और आप देख रहे हैं MN TV केंदर की मोधी सरकार द्वारा लाए गए इलेक्टरोल बॉंड योजना की कठोर आलोचना करते हुए पूर्वो मुख्य चुनाव आयुक्त S.Y. कुरेशी ने कहा कि इलेक्टरोल बॉंड योजना क्रोनी कैपिटलिजम यानी सांट गाट वाले पूंजी वाद को कानुनी और वैद बना दिया है अब ये जानकारी पूरी नहीं मिलती है मालुम हो कि जनवरी 2018 में भाजपा की अगुवाई वाली NDA सरकार द्वारा इलेक्टरोल बॉंड योजना लाई गई थी इसके तहट दान करता अधिकृद बैंकों से बॉंड खरीच सकता है ये बॉंड 15 दिनों के लिए वैद होते हैं और पात्र राजनितिक दल इस अउधी में किसी अधिकृद बैंक खाते के जरिये इन्हें भुना सकता है इलेक्टरोल बॉंड के जरिये पार्टियों को चंदा देने वाले व्यक्ति के बारे में पता नहीं चलता है सरकार का दावा है कि इस योजना का उद्देष राजनितिक पार्टियों को मिलने वाले चंदे में पारदर्शिता लाना है हाला कि चुनाव आयोग और कई पूरवार चुनाव आयुग्तों ने इलेक्टरोल बॉंड की कड़ी आलोचना की है हाल ही में चुनाव आयोग ने सूप्रीम कोट में हलफ नामा दायर कर कहा कि इलेक्टरोल बॉंड पार्टियों को मिलने वाले चंदे की पारदरशिता के लिए खतरनाक है सूचना के अधिकार यानि RTI के तहत मांगी गई जानकारी से पता चला है कि इलेक्टरोल बॉंड की बिक्री पिछले साल की तुल्ना में करिब 62 प्रतिशत बढ़ गई है साल 2019 में भार्टिय स्टेट बैंक यानि SBI ने 1700 करोड रुपई से अधिक के इलेक्टरोल बॉंड बेचे है इससे पहले साल यानि 2018 में मार्च, अपराइल, मई, जुलाई, अक्टूबर और नवंबर के माह में 1056.73 करोड के बॉंड बेचे गए थे चुनाव आयोग ने कहा है कि इलेक्टरोल बॉंड योजना और कार्पोरेट फंडिंग को असिमित करने से राजनितिक दलो की पारदर्शिता और राजनितिक दलो को मिलने वाले चंदे की पारदर्शिता इन पहलूओ पर गंभिर प्रभाव पड़ेगा विदेशी योगदा नियमन कानुन में सौंशोधन के केंदर के फैसले पर चुनाव आयोग ने कहा कि इस से भारत में राजनितिक दलो को अनियंतरित विदेशी फंडिंग की अनुमती मिलेगी और इससे भारतिय नीतिया विदेशी कमपनियों से प्रभावित हो सकती है चुनाव सुधारों के लिए काम करने वाले गयर सरकारी संगठन Association for Democratic Reforms यानी ADR ने हाल ही में इलेक्टरोल बॉंड की विक्री पर रोग की मांग करते हुए सूप्रिम कोट में अपिल की है मार्क्सवादी कम्यूनिस्ट पार्टी ने एक अलग याचिका में इसे शिर्स अदालत में चुनवती दी है लेकिन क्या केवल ऐसी चुनवतीयों से ही चुनाव में हो रहा पैसे का गहरवेवार रुक जाएगा या चुनाव आयोग इसे रोकने के लिए कोई ठुस कदम भी उठाएगा इस सवाल का जवाब आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिख कर बताईए अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो उसे लाइक कीजिए अपने दोस्त और परिवार के साथ शेर कीजिए अभी दग अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए साथ में ही बेल आइकन का बटन दबाईए और बने रहिए MN TV के साथ अब तक के लिए बस इतना ही आप सभी का धन्यवाद